वेल्कम गाइज तो चले वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में VPN करना है सूपर VPN यूज करोगे तो इसकी स्पीड थोड़ी अच्छी होती है इसके बाद आपको अपने मोबाइल में CapCut एप को ओपन करना है CapCut एप को ओपन करने के बाद यहाँ पर प्लस वाले आपन पर क्लिक करके आहां से हमी जो भी पोटो में ये 3D एपक्ट डालनी है वो पोटो गैलरी से ले लेनी है इसके बाद ये पोटो पर क्लिक करके थोड़ा इसको अच्छे से जूम करके एडजस कर लेना है इसके बाद हमें यहाँ पर नीचे ओप्शन आएगा Style का वहाँ पर क्लिक करना है Style के ओप्शन में जाने के बाद राइट में थोड़ा स्क्रॉल करके हमें एक ओप्शन डुनना है जिसका नाम है Motion तो थोड़ा त्यान से यहां पर राइट में स्क्रॉल करके जाना है यहां पर हमें option में दिखाई देगा हो split के left में होगा motion तो motion के option पर क्लिक करते हैं यहां नीचे दिखाई देगा 3D zoom तो वहां पर हमें क्लिक करना है और अमारी photo पर एफेक्ट डालनी है यह इफेक्ट जनरेट होगी और 99% हमें दीख रही है 100% हो जाने के बाद यहां पर हमारी जो photo पर 3D zoom एफेक्ट डाल रहे है वह यहां पर जनरेट हो जाएगी अगर आपको दूसरी एफेक्ट लेनी है तो इसके लेप्ट में एक 3D zoom pro करके एफेक्ट है आप वह भी यूज़ कर सकते हो तो आपको जो भी पसंद आए दोनों में से उस पर क्लिक करके ऐसे जनरेट होने देना है इसके बाद थोड़े सेकंड लेगा और हमारे वीडियो पे यह फोटो पे एफेक्ट लग जाएगी तो गाइस वीडियो अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर देना जय ही जय वारा